आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड अभिनेता tiger Shroff की मूवीज के बारे में, जानेंगे उनका बजट और box office collection. तो आप लोगों का ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। tiger Shroff की पहली मूवी थी heropanti. मूवी 23 मई 2014 को रिलीज की गई थी। मूवी में tiger Shroff, कीर्ति सेनन और प्रकाश राज देखने को मिले थे। मूवी का बजट है 25 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया बावन करोड़ और यह एक हिट मूवी थी। नंबर दो बागी। रिलीज 29 अप्रैल 2016। मूवी में tiger Shroff, श्रद्धा कपूर और सुधीर बाबू ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट थी सैंतीस करोड़। मूवी ने कलेक्शन की छिहत्तर करोड़ और यह एक हिट मूवी थी। नंबर तीन F line Jatt. Release 25 अगस्त 2016। मूवी में tiger Shroff, जैकलीन फर्नांडिस और अमृता सिंह मूवी में देखने को मिले थे। मूवी की बजट थी 45 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 38 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर चार मुन्ना माइकल। रिलीज 21 जुलाई 2017। मूवी में tiger Shroff, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, निधि अग्रवाल और रोनित रॉय मूवी में देखने को मिले थे। मूवी का बजट है 41 करोड़। मूवी ने कमाए 32 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर पाँच baghi 2। रिलीज 30 मार्च 2018। मूवी में tiger Shroff और दिशा पटानी ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट है 75 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया एक सौ पैंसठ करोड़। यह एक ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर छह student of the year two. Release 10 मई 2019। मूवी में tiger Shroff, तारा सुतारिया और अनन्या पांडे ने लीड प्ले किए थे। मूवी का बजट था 75 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 70 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर सात war. रिलीज 2 अक्टूबर 2019। मूवी में tiger Shroff, ऋतिक रोशन और वाणी कपूर हमें देखने को मिलते हैं। मूवी की बजट थी 150 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 318 करोड़ और यह एक ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर आठ baghi 3। रिलीज 6 मार्च 2020। मूवी में tiger Shroff, रितेश देशमुख और श्रद्धा कपूर ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट है 100 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया छियानवे करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर नौ heropanti 2। रिलीज 3 दिसंबर 2021। मूवी में tiger Shroff, नवाजुद्दीन सिद्दीकी और तारा सुतारिया ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी का बजट था 70 करोड़। मूवी ने कमाए 21 करोड़। यह एक डिजास्टर मूवी थी।